नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KAIVALYA ACADEMY पर। देखिए हमारा ये करंट अफेयर्स का टेस्ट सीरीज चल रहा है, जिसमें हम बात करेंगे आज लेक्चर नंबर 7 की, और यहाँ पर बात होगी अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स की टेस्ट सीरीज के माध्यम से। तो शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले दो, दो मिनट लूँगा आपका, थोड़ा सा समय लेना और आपस में बात करना आवश्यक हो जाता है। तो देखिए भैया, पीडीएफ के लिए आप लोग बहुत बोल रहे थे, तो पीडीएफ जो है ना वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा Telegram चैनल का लिंक, और जो लोग Telegram पर नहीं हैं उनके लिए अलग से आईडी बनाने की कोई आवश्यकता नहीं। आप Facebook पर अवश्य अवश्य रूप से होंगे तो Facebook पर भी जो ग्रुप बना हुआ है वहाँ का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग की इच्छा है, चाहे यहाँ चाहे वहाँ, दोनों में से किसी भी जगह आप आ सकते हैं और पीडीएफ को अपने लिए उपलब्ध करवा सकते हैं। इसके अलावा जो इन्वायरमेंट का टेस्ट सीरीज चल रहा है दृष्टि वाला, उसको वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट सीरीज है, उसको मत छोड़िए और शुरू से अंत तक कहीं भी उस लेक्चर को आप स्किप मत करिए। उसमें इन्वायरमेंट के काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट के बारे में बात की गई है और आप देखेंगे कि यूपीएससी यानी आईएएस की जो अभी हाल ही में परीक्षा हुई थी वहाँ पर भी इस टेस्ट सीरीज से कई क्वेश्चन आए थे और आपने देखा है कि यूपीपीसीएस भी अपना पैटर्न जो है धीरे-धीरे यूपीएससी की ओर ले जा रहा है। तो इस बात से इनकार नहीं कर सकते हम और आप कि इन्वायरमेंट जो है वो हमारे यूपीपीसीएस की परीक्षा के लिए कितना महत्वपूर्ण होगा, तो ध्यान दीजिएगा इस पर। और एक और बात जो आप देख रहे हैं, लेक्चर जो है लंबे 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 आ रहे हैं, तो उनको छोटा करने के लिए आप जहाँ पे प्ले कर रहे हैं, जहाँ पर यह वीडियो प्ले हो रही है, वहाँ पर देखिए 3 डॉट बना होगा ऊपर साइड में। उस 3 डॉट पे क्लिक करते ही नीचे ढेर सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जिसमें आपको जाना है प्ले बैक स्पीड में। प्ले बैक स्पीड में जा करके आप जहाँ पे प्ले बैक स्पीड के सामने नॉर्मल जो लिखा होगा इसको आप बढ़ा करके 1.25 में पहली बार ले जाइए और दूसरी बार में आपको ले जाना है 1.5 तक, ठीक है। इससे क्या होगा, जो 1 घंटे का लेक्चर है वह 30 से 35 मिनट का हो जाएगा, आपको आसानी होगी और समय का अभाव धीरे-धीरे होता ही जा रहा है, तो विद इन टाइम आप जो है अपने लेक्चर्स को कंप्लीट कर लेंगे और आपके पास खुद से पढ़ने के लिए समय भी बचा रहेगा, ठीक है। यह चीज़ें आवश्यक थी। हालांकि देखिए हम लोगों को तो, तो हम लोगों को तो समय का ही मिलता है जो मिलता है, यानी कि जितना देर आप साथ रहेंगे उतना देर का ही जो मिलता है वह मिलता है, लेकिन फ़िलहाल जो है आपका फ़ायदा होना ज़्यादा आवश्यक है। तो चलिए देख लीजिए, इसीलिए मैंने अभी चेक, अभी तक चैनल भी मोनेटाइज नहीं किया है। मैंने पहले भी बोला था जब तक जो है आपका पूरा एग्जाम कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक आपको चैनल पे कोई भी ऐड देखने को नहीं मिलता। चलिए पहला प्रश्न है हमारा कि 15वें भारतीय यूरोपीय संघ शिखर सम्मेलन 2020 का वर्चुअल मोड पर कब आयोजन हुआ? ए 1 जुलाई 2020, बी 15 जुलाई 2020, सी 7 जुलाई 2020 या फिर डी 5 जुलाई 2020।
चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी 15 जुलाई 2020। देखिए इंडिया ईयू शिखर सम्मेलन 2020 का वर्चुअल मोड में आयोजन हुआ था 15 जुलाई 2020 को, जिसकी संयुक्त रूप से अध्यक्षता की गई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष चार्ल्स मिशेल व यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष उर्सुला वान डेर लेयन के द्वारा। चौदहवां शिखर सम्मेलन की अगर बात करें, इंडिया ईयू चौदहवें शिखर सम्मेलन की अगर बात करें तो इसका आयोजन 6 अक्टूबर 2017 को नई दिल्ली में किया गया था। वहीं इंडिया ईयू पहले शिख-, पहले शिखर सम्मेलन का आयोजन जून 2020 में लिस्बन पुर्तगाल में किया गया था। ठीक, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि केंद्रीय नौवहन राज्य मंत्री मनसुख मंडाविया के द्वारा भारत बांग्लादेश तटीय अनुबंध माल परिवहन का प्रथम चालन कब प्रारंभ हुआ? ए 15 जुलाई 2020, बी 20 जुलाई 2020, सी 5 अगस्त 2020 या फिर डी 16 जुलाई 2020। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, देखिए केंद्रीय राज्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने भारत बांग्लादेश तटीय अनुबंध माल परिवहन के प्रथम चालन का शुभारंभ किया 16 जुलाई 2020 को बांग्लादेश के चट्टोग्राम बंदरगाह से। ठीक है, इसका संचालन जो है कोलकाता पोर्ट से लेकर के, यहाँ देखिए ना, कोलकाता पोर्ट से अगरतला तक किया जाएगा। ठीक है, त्रिपुरा के अगल अगरतला तक किया जाएगा। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक किया जाएगा वाया, वाया बांग्लादेश के चट्टोग्राम बंदरगाह से। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ एशिया एवं अफ्रीका में सक्रिय अन्वेषण की संयुक्त परियोजना पर काम करने का निर्णय लिया है? ए दक्षिण अफ्रीका, बी बोत्सवाना, सी रूस या फिर डी दक्षिण कोरिया। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी रूस। ठीक है, देखिए हाल ही में जो है यानी कि 15 जुलाई 2020 को भारत रूस संबंधों पर एक वेबिनार का आयोजन किया गया था। वेबिनार कुछ खास होता नहीं, ऐसे कोई बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट वाला चीज़ नहीं जो आपको जो है नहीं समझ में आना चाहिए। ठीक है, ऑनलाइन या इंटरनेट के माध्यम से जो कॉन्फ्रेंस आयोजित किए जाते हैं उन्हीं को ये लोग वेबिनार वेबिनार शब्द से संबोधित करते हैं। ठीक है, तो इस वेबिनार में जिसका आयोजन जो है भारत रूस संबंधों पर 15 जुलाई 2020 को किया गया था, इसमें घोषणा की गई कि रूस और एशिया और अफ्रीका में रू-, भारत और रूस के द्वारा जो है संयुक्त रूप से अन्वेषण परियोजनाओं पर काम किया जाएगा। ठीक है, देखिए इस आयोजन की थीम थी भारत रूस संबंधों के संदर्भ में महामारी संबंधी वैश्विक आदेश <clears throat> या फिर India Russia relations in the context of post pandemic global order. ठीक है, पोस्ट पैंडेमिक ग्लोबल ऑर्डर। इसका आयोजन जो है क्या भारत सरकार के विदेश मंत्रालय के द्वारा किया गया था? तो नहीं, बिल्कुल नहीं। प्रश्न ऐसा आएगा तो वहाँ पर आप विकल्प को उसको गलत चुनिएगा। ठीक है, इसका आयोजन जो है रूसी अंतर्राष्ट्रीय मामलों की परिषद यानी कि आर आई ए सी और भारतीय वैश्विक मामलों की परिषद यानी कि आई सी डब्ल्यू ए के द्वारा किया गया था। आई सी ए, आई सी डब्ल्यू ए का मुख्यालय नई दिल्ली में है, वहीं आर आई ए सी का मुख्यालय मास्को रूस में है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर।
तो यहाँ पूछा जा रहा है कि सीपीजे द्वारा यानी कि कमेटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट द्वारा आयोजित द्वारा प्रेस अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2020 की घोषणा कहाँ की गई? A New York, B Perth, C Berlin या फिर डी कैलिफोर्निया। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, सीपीजे के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कारों की घोषणा 13 जुलाई 2020 को न्यूयॉर्क में की गई। न्यूयॉर्क कहाँ है यह तो बताने की जरूरत नहीं ना। देखिए इस वर्ष के पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं को जान लीजिए। तो इस वर्ष जो है अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता का पुरस्कार दिया जा रहा है बांग्लादेश के शाहिदुल आलम को, ईरान के मोहम्मद मोजेद को, नाइजीरिया के दोप्पो ओलोरोनोपी ओलोरोनोपी को और रूस के श्वेत रूस के स्वेतलाना प्रोकोपयोवा को। ठीक है, देखिए इस बार जो है Gavin Ifill press freedom award जो कि इसी अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्र प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कारों के साथ दिए जाते हैं, इसको जो है दिया जा रहा है वकील अमील क्लूनी को और अभी फिलहाल इसकी घोषणा हुई है। ठीक है, यह पुरस्कार जो है वह 19 नवंबर 2020 को प्रदान किया जाएगा। ठीक, एक अन्य फैक्ट, प्रेस स्वतंत्रता दिवस को 3 मई 2020 को मनाया जाता है और इस वर्ष इसकी थीम थी journalism without fear and favour. चलिए अगले प्रश्न पे चलें। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में <clears throat> किस दक्षिण अमेरिकी देश में भारतीय मूल के व्यक्ति को राष्ट्रपति चुना गया? A Guyana, B Suriname, C Colombia या फिर डी अर्जेंटीना। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, सूरीनाम में जो है हाल ही में चुनाव के नतीजे जो है बताए गए, जिसमें पता चला कि 16 जुलाई 2020 को इन नतीजों की घोषणा हुई थी दक्षिण अमेरिकी राष्ट्र सूरीनाम में। ठीक है, जिसमें पता चला कि पीआरपी पार्टी के चंद्रिका प्रसाद चा चंद्रिका प्रसाद चान संतोखी जो कि भारतीय मूल के हैं, ये निर्विरोध रूप से वहाँ के राष्ट्रपति चुन लिए गए हैं। मूल रूप से इस पार्टी को जो है यूनाइटेड हिंदुस्तानी पार्टी कहते हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ स्ट्रेटेजिक एनर्जी पार्टनरशिप पर एक आभासी मंत्री स्तरीय बैठक में भाग लिया? A France, B Japan, C संयुक्त राज्य अमेरिका या फिर डी जर्मनी। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, देखिए हाल ही में जो है भारत और यूएसए स्ट्रेटेजिक एनर्जी पार्टनरशिप सम्मेलन का आयोजन किया गया एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म के माध्यम से 17 जुलाई 2020 को। इस यानी कि इंडिया यूएस स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की स्थापना की गई थी 17 जुलाई 2020 को और इसकी अगली बैठक जो है यह वर्ष 2021 में प्रस्तावित है।
इस बार इस बैठक की थीम थी या फिर इसका उद्देश्य बताया गया था दीर्घकालिक ऊर्जा साझेदारी का निर्माण करना। इसके आधार स्तंभ कैसे होंगे? तो बिजली, ऊर्जा दक्षता यानी कि एनर्जी एफिशिएंसी, तेल एवं गैस, साथ ही साथ नवीकरणीय ऊर्जा और सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ठीक है, इसकी सह अध्यक्षता यानी कि किसके द्वारा इसकी सह अध्यक्षता की गई? तो इसकी सह अध्यक्षता की गई अमेरिका के ऊर्जा सचिव डैन ब्राइलेट एवं भारतीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा। ठीक है, नरेंद्र मोदी और ट्रंप के द्वारा नहीं। ठीक है, चलिए यहाँ बताइए, मई 2020 में देश ने मुक्त, मई 2020 में किस देश ने मुक्त आसमान संधि ट्रीटी ऑन ओपन स्काई से अलग होने की घोषणा की? ए जर्मनी, बी रूस, सी फ्रांस या फिर डी संयुक्त राज्य अमेरिका। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा जो है रूस पर आरोप लगाते हुए कि रूस ने जो है सब पहले अंतर्राष्ट्रीय मुक्त मुक्त आकाश संधि का उल्लंघन किया, इस वजह से 21 मई 2020 को घोषणा करते हुए कहा कि मैं जो है अब ओपन स्काई ट्रीटी से बाहर हो रहा हूँ। ठीक है, इसकी घोषणा राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के कारण, डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा की गई थी। देखिए थोड़ा सा जान लीजिए ये ओपन स्काई ट्रीटी के बारे में यहाँ पर दिया भी हुआ है। देखिए इस ओपन स्काई ट्रीटी का उद्देश्य जो है सैन्य बलों एवं सैन्य गतिविधियों के खुलेपन तथा पारदर्शिता को बढ़ावा देना है अंतरिक्ष में। ठीक है, तो देखिए इसमें जो है अमेरिका को छोड़ करके अब कुल चौंतीस सदस्य देश शामिल हैं और उन्नीस सौ बानवे में ओपन स्काई ट्रीटी को हस्ताक्षरित किया गया था जो कि वर्ष 2002 से प्रभावी है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि 22 मई 2020 को भारत के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के किस सत्र की अध्यक्षता की? ए एक सौ छियालीसवें, बी एक सौ सैंतालीसवें, सी एक सौ अड़तालीसवें या फिर डी इनमें से कोई नहीं। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, हर्षवर्धन जी के द्वारा डब्ल्यू एच ओ के एक सौ सैंतालीसवें कार्यकारी बोर्ड की एक सौ सैंतालीसवें कार्यकारी सत्र की जो है अध्यक्षता की गई। ठीक है, कब की गई? तो यह की गई 22 मई 2020 को। देखिए हाल ही में जो है डब्ल्यू एच ओ का एक आयोजन किया गया था विश्व स्वास्थ्य सभा का। ठीक है, तिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य विश्व स्वास्थ्य सभा का आयोजन जो है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा किया गया था <coughs> 18 से 19 मई 2020 के मध्य जिनेवा स्विट्जरलैंड में। याद रखिएगा तिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा जिनेवा स्विट्जरलैंड में अठारह मई अठारह से 19 मई 2020 को आयोजित की गई थी वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर। ठीक है, यानी कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। इसका उद्देश्य था कोविड नाइन्टीन महामारी पर विशिष्ट स्वास्थ्य एजेंडे को तैयार करना और थीम रखी गई थी डब्ल्यू एच ओ की महामारी की प्रक्रिया की स्वतंत्र जांच करने का आह्वान। और इसके कार्यकारी बोर्ड, इसमें जो है जब कार्यकारी बोर्ड का बैठक किया गया, कार्यकारी सत्र का आयोजन किया गया, एक सौ सैंतालीसवें कार्यकारी सत्र का आयोजन किया गया, तो उसकी अध्यक्षता भारत के स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन जी के द्वारा की गई थी। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। <coughs> तो यहाँ पूछा जा रहा है कि 9 जून 2020 में टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी की गई the young university ranking, the young university ranking same है हिंदी और English, the young university ranking 2020 में भारतीय संस्थानों में किसने उच्च स्थान प्राप्त किया? A IIT Ropar, B IIT Kanpur, C Jawaharlal Nehru Nehru विश्वविद्यालय या फिर डी आईआईटी गुआ <coughs> गुवाहाटी। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए। देखिए टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जो है शिक्षण, अनुसंधान, अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण और उद्योगों से उनकी संबद्धता के आधार पर 24 जून 2020 को यंग यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2020 की घोषणा की गई, जिसमें कुल जो है 414 शैक्षणिक संस्थानों को शामिल किया गया था और इस इन 414 शैक्षणिक संस्थानों के शीर्ष 100 में दो भारतीय संस्थान शामिल थे, जिसमें बासठवीं रैंक थी आईआईटी रोपड़ की और चौंसठवीं रैंक थी आईआईटी इंदौर की। ठीक है, देखिए पहली रैंक जो है हांगकांग के विज्ञान और तकनीकी विश्वविद्यालय को प्राप्त हुई, दूसरी रैंक जो है नानयांग तकनीकी विश्वविद्यालय सिंगापुर को प्राप्त हुई और तीसरी रैंक जो है वह पीएसएल अनुसंधान विश्वविद्यालय पेरिस को मिली। चलिए अगले प्रश्न पे चलें तो ठीक है, चल देते हैं अगले प्रश्न पे। यहाँ पूछा जा रहा है कि जून 2020 में संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष द्वारा जारी state of world population 2020 report के अनुसार विश्व पिछले 50 वर्षों में सर्वाधिक लापता होने वाली महिलाओं की संख्या के आधार पर भारत का कौन सा स्थान है? ए दूसरा, बी पहला, सी चौथा या डी तीसरा। <clears throat> चलिए सही आंसर है इसका जो मन में आ रहा है आपके वो नहीं, ए यानी कि दूसरा स्थान है स्टेट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन 2020 रिपोर्ट के अनुसार भारत में लापता सर्वाधिक लापता होने वाली महिलाओं की संख्या के आधार पर भारत की। ठीक है, और इस रिपोर्ट को कौन जारी करता है, याद इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष द्वारा जो है state of world population report जारी की जाती है। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष यानी कि यूएन पॉपुलेशन फंड। ठीक है, चलिए चलते हैं इसके थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन के बारे में, जहाँ से हमको कुछ और चीज़ें पता चलेंगी इस रिपोर्ट में। देखिए यह रिपोर्ट जो है ना 1970 से लेकर के 2020 के लिए जारी की गई थी 30 जून 2020 को, और चीन से सर्वाधिक महिलाएं लापता हुई थी। ठीक है, सर्वाधिक चीन जो है लापता महिलाओं की संख्या के आधार पर पहले स्थान पर आता है और भारत में जो है कुल चार दशमलव अट्ठावन करोड़ महिलाएं लापता लापता हुई 1970 से 2020 के मध्य। ठीक है, और इस आधार पर भारत जो है इस रैंकिंग में दूसरे नंबर पर आ जाता है। ठीक है, और अगर बात करें पिछले 50 वर्षों में कुल कितनी महिलाएं लापता हुई पूरे विश्व से, तो वह हुई चौदह दशमलव दो छः करोड़ महिलाएं जो हैं पूरे विश्व से लापता हो गई थी। ठीक है, देखिए 2013 से 17 के दौरान जन्म के समय जो है प्रतिवर्ष भारत में लापता होने वाली लड़कियां लगभग चार लाख साठ हज़ार, मतलब जन्म के समय ही चार लाख साठ हज़ार लड़कियां लापता हो गई 2013 से 17 के मध्य। और इसी रिपोर्ट में भारत में महिला मृत्यु दर को बताया गया तेरह दशमलव पाँच प्रति एक हज़ार में। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि 26 जून 2020 को संपन्न 36वें आसियान शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की? A Vietnam, B Bharat, C Singapore या डी फिलीपींस। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, देखिए 26 जून 2020 को संपन्न 36वें आसियान शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता जो है वियतनाम के प्रधानमंत्री न्यूगेन जुआन फुक के द्वारा की गई और इसकी थीम थी 2020 में एकजुट उत्तरदायी आसियान। ठीक है, cohesive and responsive ASEAN in 2020 important theme रहती है, यह सब याद रखिएगा। ठीक है, यह सम्मेलन जो है छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन जो है वह वर्चुअल रूप से आयोजित किया गया था, यानी कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। यहाँ बताइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, सतत विकास सूचकांक 2020 में स्वीडन को पहला स्थान प्राप्त हुआ। दूसरा, सूचकांक में भारत को एक सौ सत्रहवां स्थान प्राप्त हुआ। आपको बताना है कि उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या डी न तो एक न ही दो। कई बार बात हुई है इस रिपोर्ट के बारे में। सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स 2020 किसके द्वारा जारी किया जाता है यह भी आपको बताना है। चलिए तो फिर से <coughs> बता देते हैं सब कुछ, निश्चिंत रहिए। सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि यह दो के दोनों ही कथन सही हैं। ठीक है, देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स को जो है एस डी एस एन, यहाँ देखिए सतत विकास समाधान नेटवर्क यानी कि एस डी एस एन और बर्ट्समैन स्टीम स्टीमटंग, ठीक है, बर्ट्समैन स्टिफ्टंग के द्वारा जो है जारी किया जाता है। ठीक है, एस डी एस एन और बर्ट्समैन स्टिफ्टंग के स्वतंत्र विशेषज्ञों द्वारा जो है इसको जारी किया जाता है सतत विकास रिपोर्ट 2020 को। ठीक है, सतत विकास रिपोर्ट को जारी किया जाता है। ठीक, इस सूचकांक में देखो देश कुल जो है यूनाइटेड नेशन के सभी सदस्य देशों को इस सूचकांक में शामिल किया जाता है और यूनाइटेड नेशन के सदस्य देशों की संख्या है एक सौ तिरानवे। ठीक है, और सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स में स्वीडन पहले स्थान पर रहा, डेनमार्क दूसरे स्थान पर, फिनलैंड तीसरे, फ्रांस चौथे स्थान पर रहा। वहीं भारत जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स के 2020 के संस्करण या रिपोर्ट में एक सौ सत्रहवें स्थान पर रहा और भारत का कुल अंक रहा इकसठ दशमलव नौ दो। ठीक, चलिए अगले पर चलते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में रोज क्रिश्चियन ओसुका रापोंडा को किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया? A Gabon, B Guinea, C Ghana या डी युगांडा। <coughs> चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। रोज क्रिश्चियन ओसुका रापोंडा जो है वह गैबन की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है, ठीक है। चलें अगले प्रश्न पर, इसमें और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं डिस्कस करने लायक, ठीक है। चलिए अगले पर चलते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में विश्व बैंक द्वारा जारी आय स्तर के आधार पर देशों का वर्गीकरण 2020-21 में भारत को किस वर्ग में रखा गया है? ए निम्न आय वर्ग, बी निम्न मध्यम आय वर्ग, सी उच्च मध्यम आय वर्ग या डी उच्च आय वर्ग। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आय स्तर के आधार पर देशों के वर्गीकरण 2020-21 में भारत को निम्न मध्यम आय वर्ग की श्रेणी में रखा गया है। चार समूहों में यह रिपोर्ट जो है वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी की गई है 1 जुलाई 2020 को, जिसमें विभिन्न देशों का वर्गीकरण किया गया है 2020 से 21 के लिए, ठीक है, उनकी आय के आधार पर। देखिए वे चार समूह हैं, निम्न आय वर्ग, निम्न मध्यम आय वर्ग, उच्च मध्यम आय वर्ग और उच्च आय वर्ग, ठीक है। देखिए परिभाषा इस प्रकार से बताई गई वर्ल्ड बैंक के अनुसार, ठीक है। यह परिभाषा आपको याद रखें, निम्न आय वर्ग में एक हज़ार छत्तीस डॉलर से कम की, देखिए यहाँ पर आय वर्ग है, यहाँ पर लिखा हुआ देश प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय, ठीक है। तो जिस जिस देश की प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय एक हज़ार छत्तीस डॉलर से कम होगी उसको निम्न आय वर्ग में रखा गया, और जिस देश की प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय एक हज़ार छत्तीस से लेकर के चार हज़ार पैंतालीस डॉलर के मध्य होगी उनको निम्न मध्यम आय वर्ग में रखा गया। हम इसी में आते हैं, ठीक है, निम्न मध्यम आय वर्ग में। और उन देशों को जहाँ पर उन देशों की जिनकी चार हज़ार छियालीस से लेकर के बारह हज़ार पाँच सौ पैंतीस डॉलर तक की प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय है उनको उच्च मध्यम आय वर्ग में रखा गया। वहीं बारह हज़ार पाँच सौ पैंतीस डॉलर से अधिक की प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय वाले देशों को उच्च आय वर्ग में रखा गया। अगर बात करें टोटल कि कितने कितने और कौन-कौन से देशों को कहाँ कहाँ पर रखा गया, तो कौन-कौन से तो नहीं डिस्कस कर सकते हैं हम, लेकिन कितने कितनों को जरूर देख सकते हैं। देखिए इसमें भारत को तो निम्न मध्यम आय वर्ग में रखा गया, बिल्कुल रूप से पता है हमको, ठीक है। अब निम्न आय वर्ग के देशों की संख्या रही 28, निम्न मध्यम आय वर्ग में देशों की संख्या कुल देश रहे 50, उच्च मध्यम आय वर्ग में देश रहे छप्पन और उच्च आय वर्ग वाले देश रहे कुल तिरासी, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में किस देश में भूस्खलन के कारण एक सौ बासठ लोगों की मृत्यु हो गई? A Myanmar, B Thailand, C Malaysia या डी वियतनाम। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, म्यांमार में जो है दो जुलाई 2020 में, 2 जुलाई 2020 को म्यांमार की एक जेड की खदान है। जेड जो है ना एक प्रकार का हरा पत्थर होता है और काफ़ी बहुमूल्य होता है, और म्यांमार जो है इस जेड, म्यांमार के इस जेड उद्योग का आकार जो है यह इकतीस बिलियन डॉलर का है, ठीक, जिसमें म्यांमार जो है वह जेड का विश्व में सबसे बड़ा स्रोत भी है, यह भी जानिए, ठीक। जेड के बारे में पूछा जाए कहाँ पर मिलता है सर्वाधिक, तो यह मिलता है म्यांमार में, ठीक।
और म्यांमार का यह डॉलर कितने का आय है कितनी नहीं है, यह नहीं भी ध्यान रहेगा फैक्ट तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। अब देखिए जेड होता क्या है, एक प्रकार का हरा पत्थर होता है। और यहीं पर यानी कि इसी जेड की ही खदान में एक भूस्खलन हो गया था, जिसके कारण वहाँ पर लगभग एक सौ बासठ लोगों की मृत्यु हो गई 2 जुलाई 2020 को, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में संपन्न छठवीं ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? A Harshvardhan, B Prakash Javadekar, C Narendra Modi या फिर डी अमित शाह। चलिए कौन से मंत्रियों की बैठक हो रही है यह बताइए? पर्यावरण मंत्रियों की। तो जाहिर सी बात है जो हमारे पर्यावरण मंत्री हैं प्रकाश जावड़ेकर जी, उनके द्वारा ही भारत का प्रतिनिधित्व किया जाएगा। देखिए यह छठवीं ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की बैठक जो है रूस में आयोजित की गई थी, ठीक है, जिसकी थीम थी <coughs> वैश्विक स्थिरता, साझा सुरक्षा और नवीन विकास के लिए ब्रिक्स देशों की भागीदारी। इसका आयोजन 6 जुलाई 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया गया था और मुद्दा इसमें था वही कोविड नाइन्टीन हर जगह चल रहा है भाई, पर्यावरण सुधार में पहल और कोविड नाइन्टीन के बाद आर्थिक सुधारों के लिए राष्ट्रीय योजनाओं के माध्यम से अर्थव्यवस्था को मजबूत करना। आप थीम याद रखिएगा, वैश्विक स्थिरता और साझा सुरक्षा और नवीन वैश्विक सुरक्षा, स्थिरता, साझा सुरक्षा और नवीन विकास के लिए ब्रिक्स देशों की भागीदारी। ब्रिक्स देशों, ब्रिक्स में कौन-कौन से देश शामिल हैं? ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण कौन सा देश इसमें बाद में शामिल हुआ है यह आप बताइए कमेंट करके जल्दी से, ठीक। यहाँ बताइए, यहाँ पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में जारी वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2020, ठीक है, वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2020 के अनुसार भारत में वर्ष 2005-6 से 15-16 के मध्य बहुआयामी गरीबों की, बहुआयामी गरीब व्यक्तियों की संख्या में कितनी कमी हुई है? ए 273 मिलियन, बी 263 मिलियन, सी 253 मिलियन या फिर डी 243 मिलियन। चलिए देखिए बहुआयामी गरीबी पहले आप समझ लीजिए, उसके बाद ऑप्शन पर विचार करिए। देखिए बहुआयामी गरीबी का निर्धारण जो है ना, खराब स्वास्थ्य, शिक्षा की कमी, जीवन स्तर की अपर्याप्तता, काम के खराब की गुणवत्ता, मतलब काम तो मिल रहा है लेकिन उसकी गुणवत्ता सही नहीं है, हिंसा का खतरा बराबर बना हुआ है तथा ऐसे क्षेत्र जो, ऐसे क्षेत्र जहाँ पर जो है लोग रह रहे हैं लेकिन वह क्षेत्र जो है पर्यावरण के लिए खतरनाक हो, ऐसे सभी कारकों को जो है हम वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अंदर शामिल करते हैं या फिर इसी को हम जो है वैश्विक बहुआयामी गरीबी कहते हैं, ठीक है। तो बताइए कितने लोगों की संख्या में गिरावट हुई भारत में वैश्विक बहुआयामी गरीबी के मामले में। इस रिपोर्ट को जो है ना ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के ऑक्सफोर्ड गरीबी एवं यूएनडीपी के द्वारा मिल करके बता, मिल करके तैयार किया जाता है, ठीक है। यूएनडीपी का जो मानव विकास रिपोर्ट कार्यालय है उसके द्वारा।
चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, 273 मिलियन व्यक्तियों गरीब वैश्विक बहुआयामी गरीबी कम हुई है भारत में 2005-6 से लेकर के 2015-16 के मध्य। ठीक है, देखिए टोटल बात करते हैं इस रिपोर्ट के बारे में थोड़ा सा आराम से। देखिए इस रिपोर्ट यानी वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2020 को 16 जुलाई 2020 को ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के ऑक्सफोर्ड गरीबी और यूएनडीपी और ऑक्सफोर्ड गरीबी एवं मानव विकास पहल और संयुक्त और यूएनडीपी के मानव विकास रिपोर्ट कार्यालय द्वारा जारी किया गया। ठीक है, <coughs> यूएनडीपी के मानव विकास रिपोर्ट कार्यालय और ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के ऑक्सफोर्ड गरीबी एवं मानव विकास पहल के तहत इस रिपोर्ट को जारी किया गया। इस सूचकांक इस सूचकांक के मापन के विषय यानी इनका आधार क्या था, तो इस सूचकांक में प्रतिवर्ष व्यक्तिगत एवं सामूहिक रूप से गरीब व्यक्तियों के जीवन की जटिलताओं का मापन किया जाता है इस सूचकांक के माध्यम से। इसमें जो है विश्व की लगभग पाँच बिलियन जनसंख्या को शामिल किया गया। ठीक है, देखिए 107 विकासशील देशों में बहुआयामी गरीब में बहुआयामी गरीबी में रहने वाले लोगों की संख्या 22% रही, यानी कि 1.3 बिलियन लोग ये बहुआयामी गरीबी में रहने वाले लोग हैं। और इनमें से जो है यानी कि बहुआयामी गरीबी लोगों गरीब लोगों में 18 वर्ष से कम आयु के बच्चों की संख्या 644 मिलियन रही। वहीं उप सहारा अफ्रीका और दक्षिण एशिया में रहने वाली बहुआयामी गरीबी लोगों की संख्या उप सहारा अफ्रीका में पाँच सौ अट्ठावन मिलियन और दक्षिण एशिया में रहने वाले बहुआयामी गरीब लोग रहे 530 मिलियन। लगभग चौरासी दशमलव तीन प्रतिशत लोग जो है वह उप सहारा और दक्षिण एशिया में रहते हैं जो बहुआयामी गरीब हैं। ठीक, और इसके अलावा अन्य फैक्ट देखिए तो देखिए मध्यम आय देशों में रहने वाले लोगों रहने वाले बहुआयामी गरीबी लोगों का प्रतिशत सड़सठ रहा। वहीं 60 वर्ष या उससे अधिक आयु के बहुआयामी गरीब लोगों की संख्या 107 मिलियन है। टोटल 1.3 मिलियन है, यानी कि 22 प्रतिशत। ठीक है, 107 विकासशील देशों में। अब देखिए उसको वहीं से टोटल डिवाइड करके सब कुछ बताया जा रहा है आपको। ठीक है, अब देखिए बहुआयामी गरीबी सूचकांक मूल्य में कमी करने वाले देशों की संख्या रही पैंसठ। और भारत की स्थिति देखिए तो भारत भारत द्वारा जो है 2005 से 2016 के मध्य 273 मिलियन गरीबी बहुआयामी गरीब व्यक्तियों की गरीबी को समाप्त किया गया और भारत जो है बहुआयामी गरीब लोगों की संख्या में सर्वाधिक कर, कमी करने वाला देश बन गया है। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। थोड़ा थोड़ा कुछ चीज़ें जो आ जाती हैं उनको समझा करिए और परेशान मत हुआ करिए। चलिए यहाँ बताइए, जुलाई 2020 में राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड ने किस राज्य में अम्फान चक्रवात द्वारा क्षतिग्रस्त बुनियादी ढांचे के निर्माण हेतु सात सौ पंचानवे करोड़ रुपए आवंटित किए? A Paschim Bengal, B Andhra Pradesh, C Odisha या डी तमिलनाडु।
चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, पश्चिम बंगाल। ठीक है, किसने दिया यह पैसा? यह दिया गया नाबार्ड के द्वारा जारी किया गया ताकि वहाँ पर जो बुनियादी ढांचा क्षतिग्रस्त हो गया है उसका पुनर्निर्माण किया जा सके। ठीक, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि एक सेकंड, चलिए बताइए, जुलाई 2020 में जारी वैश्विक कौशल सूचकांक 2020 में वैश्विक स्तर पर बिजनेस डोमेन में भारत का स्थान है ए चौंतीसवां, बी पैंतीसवां, सी छत्तीसवां या फिर डी सैंतीसवां। चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, वैश्विक स्तर पर बिजनेस डोमेन में भारत का स्थान जो है विश्व कौशल सूचकांक 2020 में चौंतीसवां है। ठीक है, इस सूचकांक को कौन जारी करता है? तो इस सूचकांक को कोर्सरा, आपने देखा होगा एक ऑनलाइन शिक्षण प्लेटफॉर्म है, उसके द्वारा यह जारी किया जाता है। जब भी आप गूगल सर्च करते हो तो आपको जो है कोर्सरा का एक ऑप्शन जरूर मिलता होगा, जो कि विश्व का सबसे बड़ा ऑनलाइन शिक्षा मंच है। इसी के द्वारा वैश्विक कौशल सूचकांक 2020 को जारी किया गया जुलाई 2020 में। सूचकांक में जो है कुल 60 देशों को शामिल किया गया था और इन 60 देशों में बिजनेस डोमेन में भारत का स्थान रहा चौंतीसवां और पहला स्थान रहा स्विट्जरलैंड का। तीन आधारों पर रिपोर्ट इसमें जारी किया जाता है, तीन इंडेक्स को जारी किया जाता है इसमें। ठीक है, business domain index, technology domain index और data science domain, data science domain index, और साथ ही साथ एशिया प्रशांत के लिए अलग से इन्हीं तीनों को शामिल किया जाता है। ठीक है, तो देख लीजिए, देखिए सूचकांक में कुल 60 देश शामिल थे और वैश्विक स्तर पर बिजनेस डोमेन में भारत को चौंतीसवां स्थान मिला। पहला स्थान पर, पहले स्थान पर रहा स्विट्जरलैंड। वैश्विक स्तर पर टेक्नोलॉजी डोमेन में भारत का स्थान रहा चालीसवां वैश्विक कौशल सूचकांक में, और पहला स्थान रहा रूस का। वैश्विक स्तर पर डाटा साइंस में, डाटा साइंस डोमेन में भारत का स्थान रहा इक्यावनवां और पहला स्थान रहा रूस का। वहीं बात करें अगर एशिया प्रशांत क्षेत्र के सूचकांक या फिर एशिया प्रशांत क्षेत्र के शामिल देशों के बारे में जो कि विश्व कौशल सूचकांक में शामिल थे, जिसको कि कोर्सेरा के द्वारा जारी किया जाता है। ठीक है, तो देखिए इसमें जो है यानी कि एशिया प्रशांत रीजन में बिजनेस डोमेन में भारत का स्थान आठवां रहा और पहले स्थान पर रहा सिंगापुर। वहीं एशिया प्रशांत के टेक्नोलॉजी डोमेन के डोमेन में भारत का स्थान रहा दसवां और पहले स्थान पर रहा न्यूजीलैंड। और सबसे अंत में एशिया प्रशांत क्षेत्र के डाटा साइंस डोमेन में भारत का स्थान रहा बारहवां और पहले स्थान पर रहा हांगकांग। ठीक, चलिए आगे देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में भारत की कौन सी ऊर्जा कंपनी एस्सार मोबिल को पछाड़ करके दुनिया की दूसरी सब, दूसरी सबसे बड़ी ऊर्जा कंपनी बन गई? A Reliance Industry, B Tata Steel, C Bharat Petroleum या फिर डी अरामको।
चलिए सही आंसर है इसका option number A, Reliance industry जो है एस्सार मोबिल, एस्सार मोबिल को पछाड़ करके दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी ऊर्जा कंपनी बन गई है। ठीक है, कब बनी कैसे बनी है जानने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, देखिए विश्व की जो सबसे बड़ी ऊर्जा कंपनी वह तो सऊदी की अरामको है। और अगर बात करें दुनिया के सबसे मूल्यवान कंपनियों के बारे में तो दुनिया के सबसे मूल्यवान कंपनियों में रिलायंस का स्थान है अड़तालीसवां, ठीक, और दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी है सऊदी अरामको, ठीक, और दुनिया के अन्य मूल्य, मूल्यवान कंपनियां तो एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, अमेजन और अल्फ़ाबेट, ठीक, अल्फ़ाबेट उसी का गूगल है, ठीक है, अल्फ़ाबेट का ही गूगल है, ठीक है। चलिए यहाँ बताइए, 23 जून 2020 को संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी कि यूनेस्को ने वैश्विक शिक्षा निगरानी report global education monitoring report 2020 को जारी किया। इस रिपोर्ट के अनुसार सबसे गरीब देशों में से कितने प्रतिशत ने कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान वंचित विद्यार्थियों को विशिष्ट सहायता प्रदान नहीं की? ए चालीस प्रतिशत, बी पैंतालीस प्रतिशत, सी पचपन प्रतिशत या फिर डी पैंसठ प्रतिशत। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जो वैश्विक शिक्षा निगरानी रिपोर्ट यूनेस्को के द्वारा जारी की गई की गई थी उसमें उस रिपोर्ट के अनुसार जो है सबसे गरीब देशों में लगभग 40% देश ऐसे रहे हैं जिन्होंने कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान जो है विद्यार्थियों को विशिष्ट सहायता नहीं प्रदान की, ठीक है, यानी कि वहाँ के विद्यार्थी वंचित रह गए। किस प्रकार की विशिष्ट सहायता? तो डिजिटल माध्यम से, ताकि विद्यार्थियों की शिक्षा जो है वह कंटिन्यू बनी रहे। तो देखिए जान लेते हैं इस रिपोर्ट के बारे में। तो देखिए इस रिपोर्ट यानी कि वैश्विक शिक्षा निगरानी रिपोर्ट को 23 जून 2020 को यूनेस्को के द्वारा जारी किया गया और इसका शीर्षक था समावेश और शिक्षा और सब यानी सभी, ठीक है, समावेश और शिक्षा सब यानी सभी, inclusion, inclusion and education all means all, ठीक। देखिए कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान वंचित विद्यार्थियों को विशिष्ट सहायता नहीं प्रदान की गई तो सबसे गरीब देशों में से 40% के द्वारा। वहीं शिक्षा में पूर्ण समावेश सुनिश्चित करने वाले कानून सिर्फ 10% से कम देशों में हैं। इसके अलावा अधिकांशतः गरीबी के कारण स्कूलों से, स्कूल से वंचित बच्चे और युवाओं की संख्या दो सौ अट्ठावन मिलियन है, ठीक है। गरीबी के कारण ही खाली दुनिया के 17% बच्चे जो है वह शिक्षा नहीं प्राप्त कर पाते, दो सौ अट्ठावन मिलियन उनकी संख्या है। यहाँ देखिए विकलांग बच्चों के पास, विकलांग बच्चों के विषय में पर्याप्त डेटा नहीं एकत्रित करने वाले लगभग आधे निम्न और मध्यम आय वर्ग वाले देश हैं, ठीक है। और यहाँ देखिए अगला पॉइंट, प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा के लिए ऑनलाइन शिक्षण शिक्षण प्लेटफॉर्म को अपनाया गया तो निम्न आय वाले 55% देशों के द्वारा।
निम्न मध्यम आय वाले तिहत्तर प्रतिशत के देशों के द्वारा और उच्च मध्यम आय वाले तिरानवे प्रतिशत देशों के द्वारा, ठीक है, प्राथमिक और उच्च शिक्षा के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को अपनाया गया। वहीं स्कूल ड्रॉप आउट की दर में कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान वृद्धि भी हुई है। इसके अलावा विकासशील देशों ने जो प्रमुख कदम उठाए तो उनके बारे में जान ली तो विकासशील देशों के द्वारा विकास रिपोर्ट के अनुसार जो है निम्न और मध्यम आय वाले सत्तर प्रतिशत देश अधिक शिक्षकों की भर्ती पे फोकस कर रहे हैं। वहीं बाईस प्रतिशत जो है वह कक्षा के समय में वृद्धि करने पर फोकस कर रहे हैं और साथ ही साथ अड़सठ प्रतिशत जो है वह सुधारात्मक कक्षाओं को शुरू करने की योजना बना रहे हैं। ठीक है, चलिए अगले देख लेते हैं अगला प्रश्न को। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जून 2020 में स्विट्जरलैंड के केंद्रीय बैंक स्विस नेशनल बैंक द्वारा जारी वार्षिक बैंकिंग आंकड़ों के अनुसार स्विट्जरलैंड के बैंकों में वर्ष 2019 के अंत तक भारतीय नागरिकों तथा कंपनियों के जमा धन के मामले में भारत का स्थान कौन सा है? ए सतहत्तरवां, बी चौहत्तरवां, सी बहत्तरवां या फिर डी इकसठवां। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, स्विट्जरलैंड में भारत के लोगों द्वारा जमा किए गए पैसे के मामले में भारत का स्थान है सतहत्तरवां। ठीक है, सेवेंटी सेवन नंबर पर है हम लोग। देखिए स्विट्जरलैंड के स्विस नेशनल बैंक द्वारा यह वार्षिक बैंकिंग आंकड़ा जारी किया गया था। ठीक, देखिए इसमें भारत का स्थान तो आपको बता दिया गया सतहत्तरवां है और पिछले वर्ष यानी कि 2018 में भारत का स्थान था चौहत्तरवां। ठीक, इस सूची में यानी कि सबसे ज़्यादा ब्रिटेन के लोगों द्वारा इस अपना पैसा जमा किया जाता है स्विस नेशनल बैंक में, उसके बाद दूसरे नंबर पर अमेरिका आता है। ठीक है, ब्रिक्स देशों की बात करें तो ब्रिक्स देशों में जो है सर्वाधिक पैसा जमा किया गया रूस के द्वारा, रूस के लोगों के द्वारा स्विट्जरलैंड के या स्विस बैंकों में। और इसके अलावा अगर बात करें कि 2019 में भारतीय नागरिकों तथा कंपनियों द्वारा स्विस बैंकों में जमा धन में लगभग पाँच दशमलव आठ प्रतिशत की कमी देखी गई है। ठीक है, देखिए और स्विस बैंक में विदेशियों द्वारा जमा धन में भारत का हिस्सा जीरो दशमलव जीरो छः प्रतिशत है, यानी कि ठीक है, थोड़ा सा सुधार हम लोग कर रहे हैं, है कि नहीं। चलिए अगला देख लेते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम एवं अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की शीतलन उत्सर्जन और नीति विश्लेषण रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में वैश्विक स्तर पर कितने शीतलन उपकरण हैं? ए तीन दशमलव छः बिलियन, बी चार दशमलव आठ बिलियन, सी दस बिलियन या फिर डी पाँच दशमलव दो बिलियन। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि U N E P UNEP. वहीं अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी यानी कि आई ई A, international energy agency. ठीक है, चलिए देखिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तीन दशमलव छः बिलियन है वर्तमान में जो कोल्ड स्टोरेज या फिर शीतलन उत्सर्जन और नीति विश्लेषण स्थान है। ठीक है, उनकी संख्या जो है तीन दशमलव, अरे जो कोल्ड स्टोरेज है वर्तमान में या फिर कोल्ड वो है उपकरण है आपके इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं कोल्ड, उनकी संख्या जो है तीन दशमलव छः बिलियन है वर्तमान में। यह रिपोर्ट जारी की गई थी यूनेप के द्वारा और आई ए के द्वारा मिलकर के संयुक्त रूप से, जिसका नाम था शीतलन उत्सर्जन और नीति विश्लेषण। सत्रह जुलाई 2020 को इस रिपोर्ट को जारी किया गया था। ठीक है, देखिए इसमें बताया गया कि हाइड्रोफ्लोरोकार्बन के उत्पादन एवं उपयोग को समाप्त करने करने से वर्ष 2021 तक जो है, इक्कीस सौ तक जो है वह वैश्विक तापन में जीरो दशमलव चार डिग्री सेंटीग्रेड की कमी आएगी। ठीक, ऊर्जा दक्षता में सुधार से हरित गैस गृह, हरित गैस उत्सर्जन यानी कि ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन इमिशन में जो है 210 से लेकर के 460 गीगावाट कार्बन डाइऑक्साइड के समतुल्य कमी होगी। और वहीं वर्तमान में जो वैश्विक स्तर पर जो शीतलन उपकरण है उनकी संख्या तीन दशमलव छः बिलियन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि खाद्य एवं कृषि संगठन यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा जारी वैश्विक वन संसाधन मूल्यांकन, ठीक, वैश्विक वन संसाधन मूल्यांकन 2020 फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट असेसमेंट 2020 FRA report के अनुसार भारत में प्रतिवर्ष औसतन कितने प्रतिशत वन क्षेत्र वृद्धि बताई गई? ए एक दशमलव पाँच प्रतिशत, बी जीरो दशमलव तीन आठ प्रतिशत, सी जीरो दशमलव नौ आठ प्रतिशत या फिर डी जीरो दशमलव पाँच छः प्रतिशत। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी यानी कि एफ ए ओ की F R A report twenty twenty के अनुसार भारत में जो है वह वार्षिक औसतन वन वृद्धि जीरो दशमलव तीन आठ प्रतिशत है। देखिए इस रिपोर्ट को सात जुलाई 2020 को खाद्य एवं कृषि संगठन यानी कि एफ ए ओ को जारी किया गया, जिसमें कुल विश्व के 236 देश या क्षेत्र शामिल थे और आंकड़ा इकट्ठा किया गया, आंकड़ों का मूल्यांकन किया गया 1990 से 2020 तक वनों का जो वन जो थे उनका मूल्यांकन किया गया। देखिए सर्वाधिक वृद्धि वाले अगर तीन देशों की बात करें इस रिपोर्ट के अनुसार तो चीन, ऑस्ट्रेलिया और भारत में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई इस दौरान। ठीक है, भारत जो है सर्वाधिक वृद्धि के मामले में जीरो दशमलव तीन आठ प्रतिशत की औसतन वार्षिक वृद्धि के साथ तीसरे स्थान पर रहा एफ ए ओ की एफ आर ए रिपोर्ट 2020 में। ठीक, देखिए विश्व में वनों के प्रकार एवं प्रतिशत के बारे में अगर जानना हो तो विश्व में जो है ट्रॉपिकल या शीतोष्ण वन पैंतालीस प्रतिशत है, बोरियाल वन वह जो है सत्ताईस प्रतिशत है, टेम्परेट वन जो है यह सोलह प्रतिशत और सब ट्रॉपिकल वन रहे ग्यारह प्रतिशत इस रिपोर्ट में, वैश्विक वन संसाधन मूल्यांकन रिपोर्ट में, ठीक है। वहीं सर्वाधिक वृद्धि जो है यह एशिया क्षेत्र में दर्ज की गई और यहाँ पर वृद्धि दर्ज की गई एक दशमलव सत्रह मिलियन हेक्टेयर प्रति वर्ष की और सर्वाधिक कमी जो है यह अफ्रीका में देखी गई तीन दशमलव नौ मिलियन हेक्टेयर प्रति वर्ष की। देखिए कुल वन में कमी के मामले में 178 मिलियन हेक्टेयर, कुल 178 मिलियन हेक्टेयर की कमी हुई, जो कि लगभग लगभग लीबिया के क्षेत्रफल के बराबर है। वहीं विश्व में कुल वन क्षेत्र जो है यह चार दशमलव जीरो छः बिलियन हेक्टेयर के साथ विश्व के कुल भूमि क्षेत्रफल का लगभग इकतीस प्रतिशत है। और प्रति व्यक्ति वन क्षेत्र की अगर बात करें तो प्रति व्यक्ति वन क्षेत्र जो है यह दशमलव पाँच दो हेक्टेयर है सभी के लिए, मतलब मेरे लिए और आपके लिए भी वन क्षेत्र जो है वह पाँच दशमलव दो हेक्टेयर तो है। कहीं पर भी चलिए और चल करके कब्जा करके अपने क्षेत्र में रहते हैं, ठीक है। तो दूसरा, विश्व के कुल वन का चौवन प्रतिशत भाग सिर्फ और सिर्फ पाँच देशों में। कौन कौन से देश हैं यह? तो रूस, यहाँ पर विश्व के कुल वन का बीस प्रतिशत भाग है। दूसरे स्थान पर ब्राज़ील, जहाँ पर कुल विश्व का बारह प्रतिशत भाग है। तीसरे पर कनाडा, जहाँ पर विश्व के कुल वनों का नौ प्रतिशत भाग है। और चौथे पर यूएसए, जहाँ पर विश्व के कुल वनों का आठ प्रतिशत भाग है। और अंत में पांचवां स्थान आता है चीन का, जहाँ पर कुल विश्व का पाँच प्रतिशत वन है, ठीक है। चलिए, और भारत का कुल कितना है? तो देखिए विश्व वन क्षेत्र का दो प्रतिशत भारत के पास है, जिसमें वार्षिक औसतन वृद्धि जीरो दशमलव तीन आठ प्रतिशत या फिर दो लाख छाछठ हजार चार सौ हेक्टेयर की हो रही है, ठीक। दो उन्नीस सौ सत्तर से उन्नीस सौ नब्बे से लेकर के 2020 तक के लिए यह रिपोर्ट जारी किया गया था। भूल गए होंगे आप लोग पक्का है, तो इसीलिए रिकॉल करा रहा हूँ, ठीक है। रिपोर्ट का नाम है वैश्विक वन संसाधन मूल्यांकन रिपोर्ट, यानी कि F R A, forest resource assessment नाम है इस पूरी रिपोर्ट का, जिसको जो है एफ ए ओ के द्वारा यानी कि खाद्य एवं कृषि संगठन के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि मई 2020 में नेपाल सरकार द्वारा जारी किए गए मानचित्र में भारत ने भारत के किस स्थान को नेपाल के हिस्से में दिखाया गया? ए लिम्पियाधुरा, बी कालापानी, सी लिपुलेख या फिर डी उपर्युक्त सभी। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी क्षेत्रों को, उपर्युक्त सभी क्षेत्रों के भारत, उपर्युक्त सभी भारतीय क्षेत्रों को नेपाल सरकार द्वारा अपने मानचित्र में दिखाया गया, ठीक है। बस इसमें इतना जान लीजिए, यह तीनों क्षेत्र जो है ना भारत के पिथौरागढ़ जिले का भाग है, जो कि पिथौरागढ़ और पिथौरागढ़ जो है वह उत्तराखंड का हिस्सा है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि मई 2020 में कौन सा देश कुछ चीनी कंपनियों को अपने स्टॉक एक्सचेंजों पर शेयर बेचने से रोकने हेतु विधेयक पारित किया? ठीक है, ऐसे होना चाहिए था इसको। मई 2020 में कौन से देश द्वारा जो है कुछ चीनी कंपनियों को अपने स्टॉक एक्सचेंजों पर शेयर बेचने हेतु रोक, शेयर बेचने से रोकने हेतु विधेयक को पारित किया गया? A France, B Bharat, C Israel Israel या फिर डी अमेरिका। बताइए किसने जो है अमेरिकी कंपनियों को अपने स्टॉक एक्सचेंज में शेयरों को बेचने से प्रतिबंधित किया? चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, अमेरिका के द्वारा जो है चीनी कंपनियों को कुछ चीनी कंपनियों को अपने देश के स्टॉक एक्सचेंजों में शेयरों को बेचने से प्रतिबंध लगा दिया गया। ठीक है, ऐसा जो है अमेरिका के द्वारा एक अधिनियम बनाकर किया गया और अधिनियम है अधिनियम या विधेयक के तहत बताया गया कि अगर किसी देश की कंपनी लगातार तीन वर्षों तक US public company accounting oversight board के ऑडिट नियमों का पालन न कर पाए तो उन कंपनियों पर यह प्रतिबंध लागू कर दिया जाता है। विधेयक का नाम है holding foreign companies holding foreign companies accountable act. ठीक है, और इस विधेयक को जो है अमेरिका के रिपब्लिक सीनेटर और डेमोक्रेटिक सीनेटर द्वारा संयुक्त रूप से पेश किया गया था। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। उद्देश्य यह बताया गया था कि अमेरिकी निवेशकों और उनकी सेवानिवृत्ति बचत को विदेशी कंपनियों से बचाना। ठीक है, 20 मई 2020 को इस विधेयक को पारित किया गया था। यहाँ देखिए, हाल ही में भारत ने किस देश में कपास निर्यात को बढ़ावा देने के लिए अपना कपास गोदाम स्थापित किया है? A Vietnam, B Bangladesh, C Maldives या डी फिलीपींस। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए वियतनाम। ठीक है, भारत द्वारा जो है कपास निर्यात को बढ़ावा देने के लिए वियतनाम में एक गोदाम की स्थापना की गई। ठीक है, इसकी स्थापना की गई भारत के कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा। देखिए भारत में शीर्ष कपास उत्पादक राज्य गुजरात है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलें तो यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में किस देश में भारतीय सहयोग से 300 वर्ष पुराने काली माता मंदिर का पुनर्निर्माण हुआ है? A Nepal, B Bhutan, C Mauritius या डी बांग्लादेश। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी बांग्लादेश। देखिए नेपाल बांग्लादेश के नाटोर क्षेत्र में यह काली माता जी का मंदिर है जिसका पुनर्निर्माण करके उद्घाटन किया गया 27 जुलाई 2020 को। बांग्लादेश में भारतीय उच्चायुक्त रीवा गांगुली एवं आईसीटी राज्य मंत्री जुनेद अहमद जी के द्वारा संयुक्त रूप से एक वर्चुअल प्रोग्राम के माध्यम से। ठीक है, देखिए इस मंदिर के पुनर्निर्माण के लिए वर्ष 2016 में ही समझौता हो गया था और इसके पुनर्निर्माण के लिए भारत सरकार द्वारा बंगाली रुपए यानी कि टंका में वित्तीय सहायता दी गई थी सत्तानवे लाख की। और यह मंदिर जो है श्री दयाराम द्वारा 18वीं सदी के प्रारंभ में लगभग 300 वर्ष पहले बनाया गया था। ठीक है, दयाराम राय के द्वारा, ठीक है, 18वीं शताब्दी में बनाया गया था इस मंदिर को बंगाल के नाटोर जिला में। यहाँ देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारत सरकार द्वारा किस देश को 10 ब्रॉडगेज डीजल लोकोमोटिव इंजन सौंपे गए? A Nepal, B Bhutan, C Bangladesh या डी मालदीव।
चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी बांग्लादेश। ठीक है, भारत सरकार द्वारा बांग्लादेश को 10 broad gauge diesel diesel locomotive engine दिए गए 27 जुलाई 2020 को। और देखिए भारत द्वारा यह जो यह काम किया गया अपनी नाइबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत। और देखिए इसको जो है भारत द्वारा नई दिल्ली में एक आभासी प्रोग्राम के आभासी प्रोग्राम के माध्यम से सौंप दिया गया बांग्लादेश को। और इस इंजन की न्यूनतम अवधि 28 वर्ष है और साथ ही साथ इसके द्वारा यह जो है 33 हार्स पावर की क्षमता और 120 किलोमीटर, यह याद रखिएगा 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि संयुक्त राष्ट्र विश्व वन्यजीव अपराध रिपोर्ट 2020 के अनुसार कौन सा देश बाघ के अंगों की तस्करी का सबसे बड़ा स्रोत है? ए भारत, बी दक्षिण अफ्रीका, सी वियतनाम या फिर डी ब्राजील। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र वन विश्व वन्यजीव रिपोर्ट 2020 के अनुसार भारत जो है वह विश्व का सबसे बड़ा बाघों के अंगों के तस्करी करने वाला देश है, ये स्रोत है। ठीक है, यानी कि यहाँ से बाघों की तस्करी की जाती है विश्व में सर्वाधिक, यह कहना चाहता है और पूछना चाहता है प्रश्न। ठीक, तो देखिए इस रिपोर्ट को यानी कि संयुक्त राष्ट्र विश्व वन्यजीव अपराध रिपोर्ट 2020 को 10 जुलाई 2020 को वियना ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया से संयुक्त राष्ट्र के ड्रग एवं क्राइम कार्यालय यानी कि यूएनओडीसी के द्वारा जारी किया गया था। ठीक है, देखिए इस रिपोर्ट में जो है जंगली जानवरों जैसे कि पेंगोलिन, कछुआ, बाघ, भालू इत्यादि की तस्करी के बारे में बताया गया या फिर इन पर प्रकाश डाला गया। रिपोर्ट के अनुसार जो है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में भारत और थाईलैंड दो सबसे बड़े स्रोत हैं बाघ के अंगों के तस्करी के लिए। वहीं इस रिपोर्ट से पता चलता है कि वर्ष 1999 से 2018 के मध्य लगभग 6000 प्रजातियों की तस्करी पकड़ी गई, जिसमें स्तनधारी जीवों के साथ सरीसृप, मुर्गा, पक्षी सभी शामिल थे। मतलब कुछ भी छोड़ा नहीं भाई लोगों ने। चलिए आगे देखिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारत सरकार ने अपने किस पड़ोसी देश में सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने की योजना बनाई है? A Nepal, B Sri Lanka, C Bangladesh या डी भूटान। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी श्रीलंका। ठीक है, भारत द्वारा जो है श्रीलंका में सौर ऊर्जा संयंत्रों की स्थापना की जा रही है। यह भारत के एनटीपीसी के और एनटीपीसी के द्वारा आईएसए के तत्वाधान में यानी कि इंटरनेशनल सोलर सोलर अलायंस के तत्वाधान में किया जा रहा है। ठीक है, इस सौर ऊर्जा संयंत्र का स्थापना। ठीक, इसका उद्देश्य हिंद महासागर में चीन के विकास को विस्तार को संतुलित करना है। देखिए श्रीलंका जो है यह आज भी अपने अधिकांश ऊर्जा जरूरतों के लिए कोयला और तेल पर ही निर्भर है। और यहाँ पर एक अन्य फैक्ट बताया गया है कि आईएसए का मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में है। ठीक, चलिए अगला देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है इतने इंपॉर्टेंट ये सब फैक्ट नहीं, बस इतना जानना है इस इन सब में ना आपको कि किसके द्वारा स्थापित किया जा रहा है, बस।
कहाँ पर किया जा रहा है, बस दो चीज़ें, ठीक। बाकी अन्य चीज़ें याद रखने की जरूरत नहीं, यह आपने कई बार पढ़ा है और आपको रटा हुआ है कि मुख्यालय कहाँ है आईएसए का, ठीक है। आगे देखिए, जुलाई 2020 में यूनिसेफ द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार विश्व में लगभग कितने बच्चों के रक्त में सीसे या लेड की मात्रा अधिक है? ए 800 मिलियन, बी 700 मिलियन, सी 600 मिलियन या फिर डी 500 मिलियन। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए 800 मिलियन, ठीक है। विश्व में लगभग 800 मिलियन बच्चों के रक्त में जो है वह सीसे या लेड की मात्रा सर्वाधिक है, ऐसा यूनिसेफ की एक रिपोर्ट द टॉक्सिक ट्रुथ में बताया गया, ठीक है। इस रिपोर्ट को जो है 30 जुलाई 2020 को जारी किया गया। रिपोर्ट का शीर्षक था the toxic truth children exposure to lead pollution undermines a generation future potential, ठीक है। देखिए इस रिपोर्ट को यूनिसेफ और एक एनजीओ प्योर अर्थ के द्वारा मिलकर के तैयार किया गया था। रिपोर्ट में बताया गया कि विश्व के लगभग 800 मिलियन बच्चों यानी कि लगभग तीन में से एक बच्चे के रक्त में सीसे की मात्रा निर्धारित पाँच माइक्रोग्राम प्रति डेसीमीटर या उससे अधिक है, ठीक है। देखिए सीसा का, सीसा या लेड के द्वारा होता क्या है, तो सीसा जो है ना या लेड एक न्यूरोटॉक्सिन है, न्यूरोटॉक्सिन है जो बच्चे के दिमाग को अपूरणीय यानी कि जिनको पूरा ना किया जाता है ऐसी क्षति पहुंचाता है। और इससे जो है ना दक्षिण एशिया की लगभग आधी से ज़्यादा आबादी पीड़ित है, ठीक। और यह यूनिसेफ के द्वारा जारी की गई अपनी तरह की पहली रिपोर्ट है, तो जानते रहिएगा द टॉक्सिक ट्रूथ के बारे में, ठीक। 800 मिलियन बच्चे, तीन में से एक बच्चे और 5 माइक्रोग्राम प्रति डेसी लीटर से अधिक पाया गया उनके रक्त में सीसे या फिर लेड के मात्रा को, ठीक। चलिए अगला देख लीजिए, यूनिसेफ और एक एनजीओ प्योर अर्थ है, इसके द्वारा मिल करके इस रिपोर्ट को तैयार किया गया था। किस रिपोर्ट को? द टॉक्सिक ट्रूथ को, ठीक। अगला देख लीजिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि 30 जुलाई 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश में भारत के सहयोग से निर्मित एक नए सुप्रीम कोर्ट भवन का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उद्घाटन किया? A Maldives, B Mauritius, C Nepal या फिर डी अफगानिस्तान। चलिए कई बार बात हुई इस प्रश्न में, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी मॉरिशस में, ठीक है। 30 जुलाई 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद जगन्नाथ जी के द्वारा संयुक्त रूप से मॉरिशस के सुप्रीम कोर्ट का उद्घाटन किया गया था, ठीक है। चलिए सही अगले प्रश्न पे चलते हैं। यहाँ देख लीजिए, मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुइस में नए सुप्रीम कोर्ट भवन का निर्माण किया गया, जिसको, जिसके लिए भारत द्वारा आर्थिक सहयोग प्रदान किया गया था, ठीक है। मॉरिशस कहाँ पर है तो यह तो नहीं बताना पड़ेगा मेरे ख्याल से। यहाँ बताइए, हाल ही में किस देश ने झेलम नदी पर 700 मेगावाट आज़ाद पट्टन जल विद्युत परियोजना के लिए पाकिस्तान के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? ए रूस, बी चीन, सी उत्तर कोरिया या फिर डी जापान।
चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी चीन, ठीक है। और एक अन्य बांध भी बनाया जा रहा है भारत, पाकिस्तान और चीन के द्वारा मिल करके, वह किस नदी पर बनाया जा रहा है यह आप कमेंट करके बताइए, और उस बांध का नाम क्या है। नाम चलिए मैं बता देता हूँ, डायमर भाषा बांध बनाया जा रहा है। अब किस नदी पर बनाया जा रहा है इस जल विद्युत परियोजना को और इसकी क्षमता कितनी है आपको बताना है, क्योंकि मैंने पहले भी डिस्कस किया हुआ है इसको कई जगहों पर, जैसे यहाँ पर भी डिस्कस किया है इस करंट अफेयर्स की सीरीज में, इसके पहले हमारे ई दृष्टि में डिस्कस किया है, अपने टेस्ट सीरीज में भी डिस्कस किया है, ठीक है। तो चलिए यही होता है कई जगहों से करंट अफेयर्स पढ़ने का फ़ायदा, हर जगह से आपको वही प्रश्न मिलते हैं, बस घुमा फिरा करके मिलते हैं, ठीक है। तो बताइए यहाँ का तो सही आंसर यह हो गया, आज़ाद पट्टन जल विद्युत परियोजना जो है यह चीन और पाकिस्तान के साथ मिलकर के तैयार की जा रही है, ठीक है। इसके लिए चीन द्वारा जो है इस परियोजना की कुल लागत जो है वह सात, एक दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर है। और इस आज़ाद पट्टन जल विद्युत परियोजना को झेलम नदी पर पाकिस्तान के सुधौली, सुधौली जिला में बनाया जा रहा है, जो कि पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर है, ठीक है। और यह समझौता 22 जुलाई 2020 को किया गया था और यह जो है सीपेक आर्थिक गलियारे की दूसरी पन बिजली परियोजना है, ठीक है। चलिए अब बताइएगा आप लोग पहली कौन सी है, वह तो मैंने बता दिया, आपको बताना है क्षमता कितनी कितनी है, ठीक है। इस आज़ाद पट्टन जल विद्युत परियोजना की क्षमता तो 700 मेगावाट की है। यहाँ बताइए 27 जुलाई 2020 को भारत की पहली सौर ऊर्जा चालित नौका आदित्य ने इलेक्ट्रिक बोट्स और बोटिंग में उत्कृष्टता के लिए प्रतिष्ठित गुस्तावे ट्रोवे अवार्ड जीता। इस नौका का संचालन भारत के किस राज्य में किया जा रहा है? A Kerala, B Tamil Nadu, C Telangana या फिर डी पश्चिम बंगाल। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए केरल में, ठीक है। यानी कि जो भारत की पहली सौर ऊर्जा चालित बोट है या फिर नौका है आदित्य जिसका नाम है, उसका संचालन किया जा रहा है केरल में। यह नौका जो है 27 जुलाई, देखिए 27 जुलाई कह रहा हूँ, इस नौका यानी कि आदित्य नौका का प्रारंभ किया गया था जनवरी 2017 में। यह केरल के अलपुझा जिले में वैक्कोम से लेकर के थ्वान क्वा क्वा डू मार्ग पर चलाई जाती है, ठीक है। केरल के अलपुझा जिले के वैक्कोम और थ्वान क्वा क्वा वा, क्वा क्वा डू मार्ग पर चला, चल रही या फिर चलाई जाती है 2017 से ही, ठीक है। लेकिन इसको 27 जुलाई 2020 में प्रतिष्ठित गुस्तावे ट्रोवे अवार्ड प्रदान किया गया। अब थोड़ा सा गुस्तावे ट्रोवे अवार्ड के बारे में जानिए तो देखिए गुस्तावे ट्रोवे अवार्ड जो है ऐसे व्यक्तियों या कंपनियों को दिया जाता है जो अत्याधुनिक इलेक्ट्रिक नौकाओं का निर्माण करते हैं और या फिर जो है नवाचार करते हैं, ठीक है। इस पुरस्कार को जो है फ्रांस के गुस्तावे ट्रोवे के सम्मान में शुरू किया गया और पहली बार, ध्यान दीजिएगा, पहली बार यह पुरस्कार दिया गया। वहाँ पर आपके दिमाग में प्रश्न आना चाहिए था आपको कि 2017 से नाव चल रही है लेकिन अभी तक दिया क्यों नहीं गया? तो दिया इसलिए नहीं गया क्योंकि 2017 से यह अवार्ड था ही नहीं, यह 2020 में बनाया ही गया है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि साबिक रासायनिक तंत्र संयंत्र यानी कि साबिक केमिकल प्लांट 100% नवीकरणीय ऊर्जा से संचालित होने वाला विश्व का पहला रासायनिक संयंत्र बना। यह संयंत्र किस देश में स्थित है? A France, B Germany, C लिखता हूँ सी स्पेन या फिर डी अमेरिका। बताइए भैया कहाँ पर जो है वह साबिक केमिकल प्लांट है जो कि पूरी तरीके से नवीकरणीय ऊर्जा से संचालित होने वाला है। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, स्पेन में स्थित साबिक सी यार यहाँ पर <laughs> स्पेन में स्थित साबिक साबिक रासायनिक तंत्र जो है 2024 तक पूरी तरीके से जो है नवीकरणीय ऊर्जा से चालू हो जाएगा। देखिए यहाँ पर उनतीस जुलाई दो उनतीस जुलाई 2020 को सौ प्रतिशत और सौ प्रतिशत सौर ऊर्जा से सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला पहला संयंत्र बना साबिक रासायनिक संयंत्र। यह स्पेन में है और 2024 तक इस संयंत्र के पूरी तरीके से चालू होने की संभावना है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में पंद्रहवें भारतीय यूरोपीय संघ शिखर वर्चुअल सम्मेलन में कितने वर्षों के लिए वैज्ञानिक और तकनीकी सहयोग के क्षेत्र में वैज्ञानिक और तकनीकी सहयोग के क्षेत्र में भारत ईयू समझौते का नवीकरण किया गया या फिर नवीनीकरण किया गया? ए तीन वर्ष, बी पाँच वर्ष, सी आठ या फिर डी दस वर्षों के लिए। चलिए तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, इंडिया ईयू वैज्ञानिक एवं तकनीकी सहयोग के लिए भारत यूरोपीय संघ समझौते का नवीकरण किया गया अगले पाँच वर्षों के लिए पंद्रहवें भारतीय यूरोपीय शिखर पंद्रहवें भारतीय यूरोपीय संघ शिखर वर्चुअल सम्मेलन के माध्यम से। इस सम्मेलन का आयोजन जो है 25 जुलाई 2020 को किया गया था, ठीक, जिसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष चार्ल्स मिशेल के द्वारा की गई थी। ठीक है, देखिए 2020 से 2025 तक यह नवीकरण किया गया या फिर रिन्यू रिन्यू किया गया इस पूरी योजना या समझौते को। ठीक, चलिए अगले प्रश्न पे चलें। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ के सदस्य देशों के स्वास्थ्य मंत्रियों की डिजिटल बैठक की अध्यक्षता किस देश द्वारा की गई? ए रूस, बी चीन, सी भारत या डी पाकिस्तान। एससीओ की बात आने आते ही आपके दिमाग में आना चाहिए, देखिए किसी भी संगठन के बारे में जब चर्चा हो तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि उसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं। तो एससीओ में जो है कजाकिस्तान, ठीक है, के लिख दूँ, कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस, ठीक। अब देखिए तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, भारत और पाकिस्तान शामिल हैं, ठीक है। यानी कि कुल आठ देश शामिल हैं एससीओ में। इसकी स्थापना जो है 15 जून 2001 को की गई थी, ठीक। और यह एक इंटर गवर्नमेंटल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि अंतर सरकारी सरकारी अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन है, ठीक है, या संगठन है, गठबंधन नहीं संगठन है, ठीक है। तो अब बताइए इस प्रश्न का आंसर क्या होगा। डिजिटल बैठक की अध्यक्षता किस देश के द्वारा की गई एससीओ के स्वास्थ्य मंत्रियों की? देखिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, रूस के द्वारा की गई थी एससीओ के स्वास्थ्य मंत्रियों की डिजिटल बैठक की अध्यक्षता, ठीक है, जिसमें भारत का प्रतिनिधित्व किया गया था डॉक्टर के भारत के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी के द्वारा, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में किस देश ने कोरोना महामारी के दौरान फ्रंटलाइन वॉरियर के तौर पर काम करने वाली भारतीय मूल की नर्स को राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया था? A America, B Singapore, C Japan या डी चीन। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी। देखिए भारतीय मूल की एक नर्स है जिनका नाम है कला नारायण स्वामी। इनको जो है सिंगापुर के द्वारा सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार, सिंगापुर के द्वारा देश का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार राष्ट्रपति पुरस्कार प्रदान किया गया, जिसके माध्यम से इनको एक प्रमाण पत्र, एक ट्रॉफी और 7,228 यूएस डॉलर दिया गया, ठीक है। यह पुरस्कार इनको जो है सेवा के क्षेत्र के लिए दिया गया और इस पुरस्कार को यानी कि कला नारायण स्वामी को अकेले ही यह पुरस्कार नहीं मिला था। देखिए फ्रंट लाइन वॉरियर के रूप में काम करने के लिए पाँच नर्सों को पुरस्कृत किया गया था, जिसमें भारतीय मूल की कला नारायण स्वामी भी शामिल थी, ठीक है। यह कोरोना महामारी के दौरान काम करने वाली नर्सों के रूप विशेष रूप से दिया गया था अवार्ड, ठीक। चलिए अगले प्रश्न पे देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में वैश्विक अधिकार सूचकांक 2020 में शामिल देशों की संख्या क्या है? ए 142, बी 146, सी 148 या फिर डी 144। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। वैश्विक अधिकार सूचकांक 2020 में 144 देशों को शामिल किया गया। इस रिपोर्ट को जो है जारी किया जाता है आईटीयूसी यानी कि इंटरनेशनल ट्रेड यूनियन कन्फेडरेशन के द्वारा, और इस बार यह रिपोर्ट जो है 16 जून 2020 को जारी की गई और यह रिपोर्ट जो है यानी कि वैश्विक अधिकार सूचकांक जो है यह अपने सभी संस्करणों में सातवीं रिपोर्ट थी, ठीक है। सातवां संस्करण था इस बार I T I T U C के द्वारा जारी वैश्विक अधिकार इंडेक्स का, ठीक है। इस सूचकांक में भारत जो है भारत में जो है कामकाजी लोगों के लिए, भारत जो है वह कामकाजी लोगों के लिए 10 सबसे खराब देशों में एक है, ठीक है। सूचकांक में कुल 144 देश शामिल हुए और सूचकांक का विषय रहा इस बार श्रमिकों के लिए विश्व के सबसे खराब देशों का वर्णन, ठीक है। श्रमिकों के लिए सबसे खराब क्षेत्र मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका रहा इस वैश्विक अधिकार सूचकांक रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है। चलिए आगे चलें तो यहाँ बताइए आ गया हमारा गुलबेंकियन प्राइज। तो बताइए भैया, जुलाई 2020 में किसे मानवता के लिए गुलबेंकियन पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? A Malala Yousafzai, B Greta Thunberg, C Indra Nooyi या फिर डी अमर्त्य सेन। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, गुल मानवता के लिए गुलबेंकियन पुरस्कार जो है यह दिया गया स्पेन की पर्यावरण कार्य, स्पेन की पर्यावरण कार्यकर्ती ग्रेटा थनबर्ग को, ठीक है। चलिए यह पुरस्कार उनको क्यों दिया गया और कितना क्या मिला उनको, तो देखिए इस पुरस्कार में उनको एक मिलियन यूरो मिला था, ठीक है। कितना? एक मिलियन यूरो मिला था इस बच्ची को जिसका नाम है ग्रेटा थनबर्ग, जो कि स्पेन की एक पर्यावरण कार्यकर्त्री है, ठीक है। इसी को यानी कि ग्रेटा थुनबर्ग को ही Times person of the year 2019 भी मिला है, ठीक है। यह जो है Time person of the year 2019 रही ग्रेटा थुनबर्ग। देखिए इनको यह पुरस्कार जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए युवा पीढ़ियों को जागरूक करने के प्रयासों के स्वरूप दिया गया था, ठीक। चलें अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है हमारा कि जुलाई 2020 में कौन सा देश विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ का 25वां पर्यवेक्षक देश बना? A Turkmenistan, B Kazakhstan, C Afghanistan या फिर डी उज्बेकिस्तान। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए तुर्कमेनिस्तान जो है यह डब्ल्यूटीओ का पच्चीसवां पच्चीसवां पर्यवेक्षक या फिर ऑब्जर्वर स्टेट बना। और इसके अलावा जो है इसके साथ ही जो है डब्ल्यूटीओ के सदस्यों की संख्या जो कि एक है और पर्यवेक्षकों की संख्या बढ़ करके 24 से बढ़ करके 25 हो गई, ठीक है। डब्ल्यूटीओ की स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को जेनेवा स्विट्जरलैंड में की गई थी, ठीक है। और इसमें इसके 25वें यानी कि 25वें ऑब्जर्वर स्टेट यानी कि पर्यवेक्षक देश के रूप में 22 जुलाई 2020 को तुर्कमेनिस्तान शामिल हुआ था। इंपॉर्टेंट फैक्ट है तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। चलिए इस लेक्चर के सबसे अंतिम प्रश्न को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी कि आईएसए फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला सत्तासीवां देश कौन है? A Panama, B Nicaragua, C Grenada या फिर डी जाम्बिया।
चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर पी, निकारागुआ। ठीक है, निकारागुआ यह आईएसए को साइन या हस्ताक्षरित करने वाला सत्तासीवां देश बन गया है। आईएसए की स्थापना जो है ना नवंबर 2015 में पेरिस में आयोजित एक गठ, पेरिस में आयोजित संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और फ्रांस के तत्कालीन राष्ट्रपति फ्रेंकोइस ओलांद के द्वारा संयुक्त रूप से घोषणा के माध्यम से की गई थी। आईएसए का मुख्यालय जो है यह गुरुग्राम हरियाणा में है। इसका उद्देश्य क्या है? तो आईएसए का उद्देश्य है कि 100 गीगावाट से अधिक सौर ऊर्जा का 100 गीगावाट से अधिक सौर ऊर्जा उत्पादन क्षमता की प्राप्ति और वर्ष 2030 तक सौर ऊर्जा में निवेश हेतु लगभग 1000 बिलियन डॉलर की राशि को जुटाना। ठीक है, इस गठबंधन में हाल ही में सत्तासीवें राष्ट्र के रूप में 22 जुलाई 2020 को निकारागुआ शामिल हुआ। और अब जो है अंतर्राष्ट्रीय, देखिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन है क्या? तो अंतर्राष्ट्रीय यह जो है सौर ऊर्जा संपन्न देशों का एक अंतर सरकारी संगठन है। ठीक है, वास्तव में इसमें कर्क रेखा के मकर और कर कर्क रेखा के बीच के देशों को शामिल किया जा रहा है। ठीक है, जो कि सौर ऊर्जा से संपन्न देश है। ठीक है, चलिए तो फिलहाल इस लेक्चर को यहीं पर रोक देते हैं, आगे हम बात करेंगे अगले लेक्चर में। तो चलिए फिलहाल धन्यवाद, thank you, thank you very much for discussion. Channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।